Hello and welcome to my channel Apna insurance Wala. Hello friends, आज हम आपके लिए LIC का एक ऐसा Plan Combination लेके आए हैं जो आपको कम से कम समय यानी केवल 11 साल की बचत से ही आपको 15 साल तक लगातार एक बड़ा अमाउंट देता है। इस Plan Combination को हमने बहुत ही आसान शब्दों में और एक एग्जाम्पल के साथ समझाया है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल में आपको LIC और इंश्योरेंस से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Plan Combination में एज के अकॉर्डिंग प्रीमियम कम या ज़्यादा हो सकता है, पर इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता है। अपनी उम्र के अकॉर्डिंग प्रीमियम की जानकारी के लिए आप अपने LIC अभिकर्ता या अपनी LIC ब्रांच से संपर्क कर सकते हैं। आप हमें ईमेल, व्हाट्सएप मैसेजेस या टेलीग्राम मैसेजेस भी कर सकते हैं। इस Plan Combination में हमने दो प्लान्स का कॉम्बिनेशन लिया है और दोनों ही प्लान में हमने सेटलमेंट ऑप्शन का यूज़ किया है। तो पहला है Jeevan Labh टेबल नंबर 936 और दूसरा प्लान है Adhar Stambh टेबल नंबर 943। हम दोनों प्लान को हमने अपने पिछले वीडियो में डिटेल्स में समझाया है, आप उसे देख सकते हैं। हमने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यहाँ पर सैंपल के लिए हमने लिया है एज 30 इयर्स और पहला प्लान Jeevan Labh टेबल नंबर 936 है, जिसका सम एश्योर्ड 10,50,000 रुपीज़ लिया है और ऑप्शन लिया है 1625, यानी 16 इयर्स आपको पैसा डिपॉजिट करना है और आफ्टर 25 यानी 25 ईयर बाद आपको मेच्योरिटी मिलती है। और दूसरा प्लान है Adhar Stambh टेबल नंबर 943, जिसमें सम एश्योर्ड 2 लाख रुपीज़ है और टर्म हमने लिया है 11 इयर्स का। Adhar Stambh की मेच्योरिटी 11 साल बाद मिलेगी, जिसको सेटलमेंट ऑप्शन से 5 साल मिलेंगे, जो Jeevan Labh की 12वें साल से 16वें साल तक की किश्त भरेगी। मतलब आपको सिर्फ 11 साल ही पैसे जमा करने हैं और 12वें साल से 16वें साल तक Jeevan Labh की किश्त Adhar Stambh की मेच्योरिटी से मिलने वाले पैसे से ही भरी जाएगी। और Jeevan Labh की मेच्योरिटी भी 15 साल के सेटलमेंट ऑप्शन से ही लीजिए, जिससे कि आपको 15 साल तक हर साल 2,50,000 रुपीस मिलते रहेंगे।
यानी कि अब आपको जमा करना होगा सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ ग्यारह साल तक, और पहले साल की जो आपकी किश्त होगी, जो Jeevan Labh की किश्त होगी, वो आएगी forty nine thousand eight hundred eighty nine rupees और आधार स्तंभ से जो किश्त आएगी वो होगी sixteen thousand seventy four rupees. यानी जब हम दोनों को टोटल करेंगे तो आपको जो किश्त जमा करनी होगी वो होगी sixty five thousand nine hundred sixty three. और दूसरे साल से ग्यारहवें साल तक हर साल Jeevan Labh की किश्त आएगी forty eight thousand eight hundred fifteen rupees और आधार स्तंभ की किश्त आएगी fifteen thousand seven hundred twenty eight rupees, जिनको जब हम टोटल करेंगे तो हमको जो जमा करना होगा वो है sixty four thousand five hundred forty three rupees. और सेटलमेंट ऑप्शन से आधार स्तंभ की मैच्योरिटी बारहवें साल से सोलहवें साल तक हर साल forty nine thousand two hundred seventy six rupees मिलेगी, जिससे Jeevan Labh की बारहवें साल से सोलहवें साल तक की किश्त जो हर साल forty eight thousand eight hundred fifteen होगी आसानी से भर जाएगी। और छब्बीसवें साल से चालीसवें साल तक हर साल आपको मिलेंगे हर साल टू लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। आप इस पॉलिसी पर दो साल के बाद लोन ले सकते हैं या इसे सरेंडर भी करा सकते हैं। सरेंडर का मतलब होता है कि आप पॉलिसी को बंद करा रहे हैं। वैसे सरेंडर में ग्राहक का हमेशा नुकसान होता है, तो हम तो ये कहते हैं कि आप सरेंडर कभी मत कराइएगा। LIC की ये पॉलिसी अगर कभी लैप्स हो जाती है तो आप पाँच साल के अंदर फिर से चला सकते हैं। फिर से ये पॉलिसी को चलाने के लिए कुछ डॉक्यूमेंट और पुराने कुछ किश्त में प्लस एडिशन अमाउंट जुड़ आपको जोड़ के देना पड़ता है और आपकी पॉलिसी रिवाइव हो जाती है। मंथली मोड में आपको पंद्रह दिन का ग्रेस पीरियड मिलता है। ग्रेस पीरियड का मतलब होता है कि आपका प्रीमियम डेट के बाद भी आपको पंद्रह दिन और मिलेंगे जिसमें आप अपना प्रीमियम जमा कर सकते हैं और आपको कोई भी एडिशनल अमाउंट नहीं पड़ता है। इसी तरीके से हाफ ईयरली, एनुअली और क्वार्टरली में आपको जो ग्रेस पीरियड मिलता है वो होता है वन मंथ का। फ्रेंड्स, इस प्लान में आपको दो बार टैक्स में छूट मिलती है। पहले प्रीमियम अमाउंट में आपको सेक्शन एटी सी के तहत रिबेट मिलता है और मैच्योरिटी में आपको सेक्शन टेन डी के तहत रिबेट मिलता है। ज़्यादातर सेविंग में मैच्योरिटी टैक्स फ्री नहीं होती है। मैच्योरिटी अमाउंट लाखों में होता है जिसे टैक्स भी बहुत ज़्यादा पड़ता है, पर टैक्स फ्री मैच्योरिटी में आप बहुत बचत कर सकते हैं।
Thank you for watching. Please like, subscribe, share and press the bell icon.